नमस्कार, उनकी कलम मेरी अवाज में आप सभी का स्वागत हैं, बड़ों को प्रिणाम और छोटों को बहुत सा प्यार चलिए सुनते हैं कहानी लैला, जैसे लिखा है मुन्शी प्रीम चन्जी ने कौन है लैला? वा कहां से आई है? यह सब किसी को मालूम ना था तहरान की चौक पर एक रोज लोगों ने खूपसूरत सुन्दरी को हाथों में डफली लिए, गजल गाते और जूनते देखा देखते ही देखते पूरे तहरान में एक खूपसूरत महिला की चर्चा होने लगी वा कोई और नहीं, बलकि लैला ही थी लैला की सुन्दर्ता को लबजों में बताने के लिए, शायद सब्द भी कम पड़ जाएं उसके सुन्दर्ता की मात्र कल्प नहीं की जा सकती थी लैला किसी रंग बिरंगे फूल से कम न थी उसकी आवाज बासूरी की मधर धुन की तरह थी जब लैला मस्ती में गाती थी, उस समय पूरा वातावरन खुशनुमा हो जाता था लैला कविता, गीत संगीत और सुन्दर्ता की मनोरम मोर्ती सी थी वह अपने गीतों में आने वाले वक्त का हाल सुनाती थी कहती थी, एक समय आएगा जब युद्ध संगर्ष का अंत हो जाएगा देश में प्रेम संतोष का राज होगा वह गीतों के जरिये राजा से सवाल भी करती थी और सोई हुई प्रजा को भी जगाती थी सारा तहरान उसकी अदा पर फिदा था लैला गरीब कमजोर के लिए आशा के दीपक की तरह थी रैसों के लिए मार्ग दर्शक, दिलदारों के लिए परी और सत्ताधारियों यानी राजपाट समालने वालों के लिए धर्म का संदेश थी उसके एक इशारे पर नगर की जनता आग में भी कूच सकती थी लैला के गुण और उसके सुन्दरता पूरी जनता को आकरशित कर चुकी थी एक समय की बात है एक बार तहरान का सहजादा अपने खोड़े पर बैट कर नगर में निकला इत्तिफाक ऐसा कि लैला उसी वक्त मधूर गीत कुन-गुना रही थी सहजादे ने आवाज सुन खोड़ा रुका वह स्थब्ध हो गया और काफी देर तक बीच सड़क पर रुक कर गीत सुनता रहा कुछ देर बात सहजादा खोड़े से उत्रा और रोने लगा आखों में आसो लिये वह उस आवाज की ओर चलने लगा सामने लैला को देख वह दोड़ा और उसके चर्णों पर जुक गया वहां खड़े आसपास मौजूद लो पीछे लैला घबरा कर बोली कौन हो तुम? सहजादे ने कहा गुलाम हो तुम्हारा लैला आपको मुझसे क्या चाहिए? सहजादे ने कहा आपकी खिद्मत का हुक्म चाहता हूँ मेरे चोटी सी जोपड़ी में अपने कदम रखकर उसे रोशन कर दीजिए लैला मेरी आदत में यह सब नहीं है सहजादा दुखी होकर वहीं रुक गया लैला ने फिर से गाना सुरू कर दिया उसका गला कापने लगा ऐसा लगा मानू जैसे वीड़ा के तार तूट गए हूँ उसने मुड़कर सहजादे को देखा और बोली तुम यहां ऐसे मत बैठो वहां मौझूद दरजनों लोगों ने लैला को बार बार बताया कि यह तहरान नगर के सहजादे हैं इनका नाम नादिर है लेकिन लैला को इससे तनिक भी फर्क नहीं पड़ा वह बोली बड़ी अच्छी बात है कि यह सहजादे है लेकिन यह यहां क्या करेंगे उनके पास महल में महफिल है शान उस शौकत है फिर वे भला यहां क्यों रहेंगे जिनें गम है और जो अपने दिल के दर्द पया नहीं कर पाते मैं उनके लिए गाती हूँ ना कि किशी के सौक के लिए शहजादे ने कहा लैला मैं तुम्हारे इस मधूर संगीत पर सब कुछ कुर्बान कर सकता हूँ मैं अब तक शौक का गुलाम था लेकिन तुम्हारी आवाज ने मुझे दर्द का स्वाच चखा दिया लैला कुछ बोली नहीं और फिर से गाने लगी इस बार उसकी जुबान से सब नहीं पूटे उसकी आवाज पर उसका काबू नहीं था वह रुख गई वह डफली लेकर वहां से जाने लगी सभी लोग अपने घर जाने लगे जैसे ही लैला अपनी जोपड़ी के करीब खड़े पेर तक पहुँची तो उसने देखा कि कोई उसके पीछे आ रहा था वह मुडी और बोली कौन हो तुम दरसल लैला का पीछा करते करते सहजादा नादिर उसके घर तक आप पहुचा था लैला बोली क्या तुम नहीं जानते कि मैं अपने आशियाने में किसी व्यक्ति को भी नहीं आने देती हूँ सहजादे ने कहा मैं ये जानता हूँ लैला बोली सब जानते हो फिर किस उमीद में यहां तक आए हो इस बार सहजादे ने कुछ नहीं कहा कुछ तेर की चुपी के बाद लैला बोली कुछ खापी कर आए हो या नहीं सहजादे ने कहा अब ना तो भूख है और ना ही प्यास जान पड़ती है लैला बोली चलो आज आपको गरीब के हाथ का स्वाद चखाऊं सहजादा इनकार नहीं कर पाया लैला ने बाजरे की रोटी परोसी इस बार पाजरे की रोटी में भी सहजादे को स्वाद मिला गरीब छोपडी में भी उसे आनन्द आ रहा था वह एक सुकून महसूस कर पा रहा था जो शायद आज तक उसने कभी नहीं किया था सहजादे का खाना खत्म होते ही लैला बोली आधी रात हो चुकी है अब तुम्हें जाना चाहिए सहजादा पेचैन हो गया उसने जाने से मना कर दिया और कहा अब मैं भी यहीं रहूंगा अब सहजादा लैला का साथी बन गया जहां जहां लैला जाती सहजादा उसके साथ जाता था लेला गाती और वह सुनता था जब यह ख़बर बादशाह को लगी तो उन्होंने सहरादे को बहुत समझाया लेकिन सहरादे ने किसी की एक ना सुनी वहीं दूसरी और अब लेला के आवाज में भी वो पहले वाला जादू ना था लेला अभी भी गाती जूनती थी लोग आते थे लेकिन पहले वाली बात नहीं थी जो लेला कभी दूसरों के दिल के दर्द गाती थी अब वह अपना मन बहलाने के लिए गाने लगी इस तरह लगबग छे महीने बीट गए एक रोज लैला गाने जाने के लिए तयार नहीं हुई तो सहजादे ने कहा आज जाना नहीं है क्या लैला बोली सच बताना सहजादे क्या अब भी तुम्हें मेरे गाने पहले जैसे अच्छे लगते हैं सहजादे ने कहा मुझे पहले से भी कई गुना जादा मज़ा आता है लैला जट से बोली लेकिन लोगों को अब मज़ा नहीं आता अब मैं कभी नहीं गाऊंगी सहजादे ने कहा हाँ इसका मुझे भी ताजुब है लैला बोली, पहले मेरे दिल में सभी के लिए समान जगा थी पहले मेरी जो आवाज निकलती थी, वह सभी के दिलों तक पहुचती थी लेकिन अब तुम औरों से अलग हो गए हो आज से तुम मेरे सब कुछ हो अब से मैं तुम्हारे साथ चलूँगी इस जोपडी में आग लगा दू फिर पूरे तहरान में जशन का महौल हो गया घर-घर मिठाईयां बन रही थी सहजादे और लैला का विवा हो रहा था हजारों लोग मश्रिदों में एक साथ नए जोड़े के लिए लंबी उम्र की दुआएं माग रहे थे इस मौके पर लैला ने बिलकुल सादे कपड़े पहन रखे थे आभूशन का कोई नामों निशान नहीं था महिलाएं लैला को दुआएं और मुबारक बात दे रही थी जिस पर एक सुर में वहां मौजूद लोग आमीन आमीन कह रहे थे देखते ही देखते कई साल बीद गए सहजादे नादिर अब नगर के बाजशाह बन चुके थे और लैला उनकी मलिका उस दोर से पहले इरान का राजपार्ट कभी इतना अच्छा नहीं था बाजशाह नादिर और मलिका लैला दोनों ही अपनी प्रजा को अब अपने करीब मानते थे और उनका हमेशा भला सोचते थे नादिर राजशत्ता की वकालत करता तो लैला प्रजा की ओर से दलील देती जब कभी राजपार्ट से थोड़ा वक्त मिलता तो दोनों एक साथ गाते बजाते थे कभी नादिर लैला की मान जाता तो कभी लैला नादिर की सुन लेती यह उनके सुखी वैवाहिक जीवन का उसूल था उस समय जब बाजशाहों और महलों में एक से अधिक बेगमों का बोलबाला हुआ करता था उस वक्त तहरान के बाजशाह पर लैला का एक मात्र अधिकार था लैला ने राजपार्ट की सारी कमान अपने हाथों में रख ली थी अब सारा धन प्रजा के हित में खर्च किया जाता था सब बढ़ियां था किन्तु प्रजा मन ही मन संतुष्ट नहीं थी उन्हें ये डर था कि अगर ऐसा ही हाल ज़्यादा दिनों तक चला तो वो दिन दूर नहीं कि राजा प्रजा का भेद खत्म हो जाएगा लैला और नादिर के लाग समझाने के बावजुद्धी दोनों वर्गों का भेद मिटाने का नाम नहीं ले रहा था लडाईयां और विवाद बढ़ते जा रहे थे सामन्त और उचे वर्ग के लोग बादशाह नादिर को मारना चाह रहे थे जबकि वहां की प्रजा लैला की दुश्मन बनती जा रहे थे पूरे राज में अशान्ती का वाता वर्ग था एक रोज रात के समय बादशाह और मलिका अराम गाह में थे सत्रंज की बाजी चल रही थे नादिर ने कहा लैला अब तुम्हारा प्यादा गया लैला बोली ये लोश है तुम्हारा खेल खत्म नादिर ने कहा तुमसे हारने में जो खुशे मिलती है वा जीत में बिलकुल नहीं है लैला सह बचाईये वरना अब अगली चाल से आपकी हार तै है नादिर ने भौए चड़ा कर कहा तुम्हे राजा का अपमान कीया है इतने में लैला बोली दो बार मैंने आपको छोड़ दिया है अब आप नहीं बचेंगे नादिर ने कहा जब तक मेरे पास मेरा घोड़ा दिलराम है तब तक मुझे कोई दुख नहीं है लैला तो लाइए दिलराम को हो गई आपकी मात नादिर जब मैं तुम्हारे गुड़ों के सामने अपना दिल हार बैठा तो अब मेरा प्यादा क्या चीज था उसका अंत तो होना ही था लैला बोली बाते मत बनाईए आप हारे हैं इसलिए शर्ट के मताबिक इस पत्र पर अपनी मोहर लगा दीजिए फर्मान में लैला ने यह लिखा था कि आयात कर कम करके आधा कर दिया जाए सत्रंज में हारने पर नादिर ने इस फर्मान पर मोहर लगाने का वादा किया था शर्ट के मताबिक बार्चा ने मोहर लगा दी और इसके साथ ही प्रजा को साल के तकरीबन पांच करोन के गर से छुटकारा मिल जाएगा लैला मन ही मन के सोच कर खुश हो रही थी कि जब प्रजा को इसकी जानकाई मिलेगी तो वो कितनी खुश होगी और उन्हीं दुआएं देगी तभी अचानक राजभवन में शोर मचा अफरा तफरी का महौल हो गया पूशने पर पता लगा कि गुसाएं लोगों की भीड आई है और वेराजभवन की दिवार तोड़कर अंदर आने की कोशिश कर रहे थी शोर बढ़ता ही जा रहा था लैला एक कोने में चुप चाप खड़ी थी नादिर को भी कुछ समझ नहीं आ रहा था कि वह क्या करे अंत में उसने लैला की तरफ देख कर कहा मैं सेना को बुलवा भेज़ता हूं इतने में लैला बोली थोड़ा रुकिये आखिर इन सभी लोगों से एक बार पूछी तो कि ये चाहते क्या है लैला की बात सुनते ही नादिर चट पर चड़ गया और लैला भी उसके साथ हा पहुची दोनों चट पर खड़े थे भीड की नजर उन पर गई भीड चिल्लाई वो देखो लैला चट पर खड़ी है नादिर ने चिल्ला कर कहा यह इरान की बदनसीबी है कि आज ये दिन आया तुम लोगों ने राजभावन को क्यों इस प्रकार से घेरा है आखिर क्यों तुमने बगावत की राह चुनी है बताओ मैं बादशाह तहरान तुम सभी को खुक्म देता हूँ इसी वक्त यहां से जाओ गुसे में तम-तमा के नादे ने कह अल्ला से डरो मलिका का इस तरह अपमान करते हो तुम लोगों को बिल्कुल शर्म नहीं है लेला जब से मलिका बनी है उसने तुम लोगों को कितनी सुविधाएं दी है और तुम ऐसी बेयत भी कर रहे हो कभी महल में आकर देखो कि मलिका कैसा जीवन जीती है लेला वैसा भोजन खाती है जो तुम जानवरों को खिलाते हो साथ सजावट तो दूर लेला का महल खाली खंड़हर है लेला मलिका होकर भी पकीरों खसा जीवन जीती है दिन रात प्रजा की सेवा में ही डूबी रहती है और तुम उसके साथ ऐसा बरताव कर रहे हो नादिर बोल ही रहे थे कि विद्रोहियों में से किसी ने चिल्ला कर कहा मल्ली का हम सब की दुस्मन है हम लैला का चहरा तक नहीं देखना चाहते इतने में नादिर ने चिल्ला कर कहा खामोश हो जाओ परमान दिखाते हुए नादिर ने कहा ये देखो लैला ने तुम लोगों के लिए कितना सोचा तुम लोगों का कर अब आधा हो गया है फिर भी तुम उसके लिए ऐसी बाते कर रहे हो हजारों लोग एक साथ बोले या तो बहुत पहले ही माफ होना चाहिए था हम अपनी मलिका के रूप में इसे स्विकार नहीं कर सकते बादशाह को समझ नहीं आ रहा था कि वह क्या करे उसे इस हालत में देख लैला बोली अगर अल्ला की यही मर्जी है कि मैं डफली बजाओं और गाना गाकर गुजर बसर करूं तो मुझे इस बात का कोई दुख नहीं है मैं फिर से एक बार अपनी आवाज से जन्ता का दिल जीत लूँगी नादिर लैला को खोना नहीं चाहते थे उसने घबरा कर मिनार की घंटी बजाए ताकि सैनिक बाहर मदद के लिए आए और भीड को खाली कराए लेकिन ऐसा हुआ नहीं नादिर ने फिर दूसरी बार घंटी बजाए इस भार भी कोई सैनिक बाहर नहीं आया बाच्शाह नादिर ने तीसरी बार घंटी बजाए एक भी सैनिक पाह नहीं निकला नादिर ने सिर पर हाथ रख लिया वो समझ गया कि यह खत्रे की घंटी है अब खराब दिन आ चुके है अब उसे जनता के कहे अनुसार काम करना ही पड़ेगा लैला नादिर को अपनी जान से भी ज़्यादा प्यारी थी वो उसका हाथ पकड़े राजभवन के द्वार से बाहर आया भीड दो हिसों में बढ़ गई नादिर और लैला रात की अधेरे में तहरान के रास्तों पर चलने लगे उन्होंने मस्जिद में पनाह ली क्योंकि उन दोनों का अब कोई आश्रे नहीं था इस तरह दर दर भटकते भटकते पूरा साल बीद गया दोनोंने समरकंद, बुखारा, बगदाद, हलब, काबिरा और अदन इन सारे देशों की खाक छान डाली लैला की आवास का जादू एक बार फिर काम आया उसके गाते ही पूरी शहर में एक अलग ही हलचल सी मच जाती थी दिन भर वेगा कर लोगों का मनुरंजन करते खूमते खाते और कहीं रात बिता कर अगले दिन वहां से रवाना हो जाते थे प्रजा के पूरे बरताव से उनका मन बहुत दुखी था लैला के मन में ये बात बैठ कही थी कि आप जिनके लिए अपना सब कुछ दे देते हैं आगे चल कर वही आपका दुश्मन बन जाता है जिसकी भलाई करो आने वाले दिनों में वही बुराई करता है किसी से भी इतना दिल नहीं लगाना चाहिए लैला के पास बड़े बड़े रईसों बाच्चाहों का बुलावा आता था लेकिन लैला किसी के यहां नहीं जाती थी इधर इरान में शासन व्यवस्ता आन यंत्रित थी लोगों से तंग होकर रईस धन्मानों ने भी पौच जमा करनी शुरू कर दी थी तभी राज्य में अकाल पड़ गया लोग भूखे मरने लगे थे और व्यापार नश्ट होने लगा था सारा खजाना खत्म हो रहा था जन्ता कमजोर हो रही थी और बड़े लोगों की शक्ती बढ़ती जा रही थी आखिरकार एक दिन आया जब जन्ता ने घुटने टेक दिये प्रजा ने जिने नेता चुना उन नेताओं को फांसी दे दी गई और राज में राईसों का दबदबा हो गया उन्होंने राजभवन पर कबजा कर लिया अब उन्हें नादिर की भी याद आने लगी शक्तिसाली रईशों को लगा कि बीते समय में जो हुआ उसके बाद नादिर और लैला का जन्ता के लिए प्रेम मर गया होगा अगर वे दुबारा सिंगहासन पर बैठे तो भी शक्तिसालीों का ही कहा सुनेंगे इसी उद्देश के साथ वे नादिर और लैला को मनाने के लिए निकल पड़े शाम का वक्त था लैला और नादिर एक पीड के नीचे बैठ कर आराम कर रहे थे दोनों एकदम चुपचाप प्रकृती की सुन्दर्ता को निहार रहे थे तभी उने लगा कि खुरसवारों का काफिला उनके करीब आ रहा है नादिर जटके में उठा और देखने लगा तभी एक खुरसवार उनके करीब आया और रुक कर सलाम کیا नादिर का चहरा खिल गया वह लैला की और देख कर चिलाया कि यह इरान का आदमी है इस पीच वह समझ नहीं पा रहा था कि यह सब क्या चल रहा था लैला चिल्ला कर बोली सावधान हो जाओ और अपनी तलवार समाल लो क्या पता इनकी जरूरत पड़ जाए खुर्चवारों ने एक साथ नादिर को फिर से सलाम किया इस बार नादिर खुद को रोक नहीं पाया और उन्हें गले से लगा लिया खुर्चवार बोले बादशाह देश अपने स्वामी को खोज रहा है आप हमारे साथ चलिए नादिर ने कहा एक बार आप लोगों ने हमारी इज़्जत ले ली इस बार क्या जान लेंगी मैं यहां बहुत ही आराम से हूँ मुझे परिशान मत करिये लोगों ने बार बार साथ चलने के गुहार लगाई लेकिन नादिर एक ही रट लगाया था काफी मिन्नतों के बाद वह साथ जाने के लिए तयार हो गया तभी लेला बोली तेहरान की प्रजा मुझे से नारास थी आप से नहीं आप भले ही उन्हें माफी दे सकते हैं लेकिन मैं नहीं लेला के मुझे ऐसी बाते सुनकर नादिर हैरान रह گیا उसे समझ नहीं आया कि लेला ऐसा क्यों कह रही है लेकिन उसने कुछ नहीं कहा दूतों के साथ वे दोनों तहरान के लिए चल पड़े नगर पहुंचते ही शक्तिशाली लोगों ने उनका जोरदार श्वागत किया जबकि गरीब गमजोर लोग चीख बुकार रहे थे लेला को अब इससे कोई जिन लोगों की तकलीव देखकर एक वक्त में लेला का कलेजा फटता था अब उनके जीने मरने से लेला को कोई मतलब नहीं था नादिर जब भी प्रजा की भलाई का काम करता लेला उसमें बाधा डाल देती तीन साल इसी तरह बीद गए और प्रजा की स्थितित दिनों दि बिगरती जा दी थी एक रोज नादिर शिकार पर निकला शिकार के दौरान वह रास्ता भटक गया और अपने साथियों से बिछड गया वह जंगल में काफी देर भटकता रहा लेकिन उसे महल लोटने का कोई रास्ता ना सूझा अंत में वह खुदा को याद करते वेक रास जहां मात्र तीन चार ही घर थी तभी उसकी नजर वहां मौजूद एक मस्जिद पर पड़ी बहुत रात हो गई थी इसलिए बादशाह नादिर ने वहां रात बिताने की सोची वहां एक फटी चटाई पड़ी थी नादिर उसी पर सो गया अचानक आहट होई और नादिर चौक गया उसने आखे खोली और एक बुढ़े को सामने पाया नादिर ने देखा कि वह बुढ़ा व्यक्ति सुबह की नमास पढ़ रहा था नादिर इतना ठका था कि उसे पता ही नहीं चला कि सुबह हो गई थी वह शांत उस बुढ़े व्यक्ति को नमास पढ़ता देखत बोढ़े ने नमाज पढ़ने के बाद दूआ मागी बोढ़े ने हाथ उठा कर कहा ए खुदा तो गरीबों का मददकार है बे सहारों का सहारा है तो इस टूर बादशाह का अत्याचार देख रहा है तो देख रहा है कि कैसे वो एक औरत के इश्क में इतना डूब गया है कि यातनाए अपनी ब्रजा को भूल गया है खुदा तो उसे अपने पास बुला ले या तो फिर हमें अपने पास बुला ले ये यातनाए हमसे और न सही जाएंगी इरान अब इस अत्याचार से तंग आ गया है आज से पहले बार्चाह नादिर ने अपनी ऐसी आलोचना कभी ना सुनी थी दूआ के लब्ज सुनकर बार्चाह नादिर का खूल सूख गया उसे समझ नहीं आया कि वह क्या करे नादिर वही सोया रहा वह हिल भी नहीं पाया घटना के एक सब्ताह बात तक नादिर सभा में नहीं आया साथ ही उसने किसी सेवक से भी मुलाकात नहीं की कमरे में पड़ा सोचता रहा कि आखिर क्या करूं लैला से नादिर की यहालत देखी नहीं जा रही थी वह कई बार उसके पास जाकर पूछती कि आखिर बात क्या है क्यों वे इस तरह से बरताव कर रहे हैं नादिर उसकी गोद में सिर रखता और रोने लगता वह चाह कर भी कुछ बोल नहीं पा रहा था कई दिनों तक मन ही मन व्याकुल होकर अंत में उसने सोचा प्रेम अमर है मैं और लैला दिल से जुड़े हैं मुझे इत बात्षाहत का लोब नहीं है मैं लैला के बिना नहीं जी सकता वह कमरे से निकला और दोडते हुए लैला के कमरे में पहुचा देर रात हो चुकी थी लेकिन द्वार खुला था नादिर को समझ नहीं आया कि इस वक्त लैला कहां जा सकती है वह डर गया मन में कई सवाल आने लगे लेकिन उसने आशा न छोड़ी और पूरा महल चान मारा लैला कहीं नहीं थी बाच्शा नादिर मायूस हुए लैला के कमरे में लोट आये हजारों बुरे खयाल के बीच नादिर लैला के बिस्तर पर लेट गया कि तभी उसका हाथ तक्ये के नीचे रखे कागस के तुकडे पर पढ़ा नादिर ने पर्ची उठाई वह लैला का ख़त था नादिर ने पढ़ना शुरू किया पहली लाइन पढ़ते ही उसकी आँखें छलक उठी हिम्मत ना हुई कि आगे पढ़े लेकिन उसने ख़त पढ़ा लैला ने लिखा था मेरे प्रिये नादिर मैं तुमसे अब हमीशा के लिए विदा लेती तुम्हें मेरी सौगंध है तुम मुझे ढूरने की कोशिश मत करना लैला तुमसे इश्क करती है वह तुम्हारे प्यार की भूखी है तुम्हारे दौलत की नहीं बीते हफते से तुमने मुझसे निगाहें फेर रखी है मेरी तरफ देखते तक नहीं हो मेरे लिए इस सजा से बड़ी कोई सजा नहीं हो सकती मैंने अब तक जो किया केवल तुम्हारी भलाई के लिए ही किया था अब मैं तुम्हारे सामने भी गिर गई हूँ ये पांच साल मुझे हमीशा याद रहेंगे मैं डफली लेकर आई थी डफली लेकर ही जा रही अलविदा इतना पढ़ने के बाद नादेर लैला के गम में वहीं खड़ा रोता रहे इस कहानी से हमें क्या सीख मिलती है दुनिया में प्रेम से बड़ी कोई पूजी और मानवता से बड़ा कोई धर्म नहीं है संसार में सच्चा इंसान वही है जो दूसरों की तकलीफ और दुख को महसूस कर सके और शहें कि आपको यह कहानी बहुत ही पसंद आई होगी और अगर पसंद आई है और मेरा कारे पसंद आ रहा है तो मुझे प्रोथसाहित करने के लिए लाइक करें कमिंट करके बताएं कि आपको कहानिया कैसी लग रही है और हाँ अगर आप मुझे जुड़ना चाहते हैं और इसी तरह के मनुरंज कहानिया सुनना चाहते हैं तो इस चैनल से जुड़ना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब करें फिर मिलती हूँ एक नई कहानी या काविता के साथ तब तक के लिए आप सभी का सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद